दोस्तों, Jharkhand state livelihood promotion society यानी कि JSLPS ने दो सौ project officer, programme manager, project coordinator, chief operating officer, programme executive और अन्य पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है और 17 जनवरी 2022 से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 3 फरवरी 2022 है। 3 फरवरी 2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस वैकेंसी की फुल डिटेल। ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Jharkhand state livelihood promotion society यानी कि JSLPS। जॉब कैटेगरी है PSU job, job type है Jharkhand government job. Job name है project officer, programme manager, project coordinator, chief operating officer और प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव। जॉब लोकेशन है ऑल ओवर झारखंड। क्वालिफिकेशन इसमें डिप्लोमा, एमफिल, पीएचडी और पीजी डिग्री मांगी है। टोटल वैकेंसी है 289 पदों पर। अप्लाई मोड इसका ऑनलाइन है। चलिए जानते हैं बाकी वैकेंसी। इस वैकेंसी में प्रोजेक्ट ऑफिसर की एक पोस्ट, प्रोग्राम मैनेजर की एक पोस्ट, प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर की एक पोस्ट, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर की एक पोस्ट, प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव की एक पोस्ट, स्टेट प्रोग्राम मैनेजर की एक पोस्ट, स्टेट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर की एक पोस्ट, स्टेट अकाउंट ऑफिसर की एक पोस्ट और अन्य दो सौ इक्यासी पदों पर भर्ती निकली है। इस तरह से टोटल दो सौ नेवासी पदों पर JSLPS ने भर्ती निकाली है। चलिए जानते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए डिप्लोमा, एमफिल, पीएचडी और पीजी डिग्री मांगी है। प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए diploma, MPhil, PhD, PG degree मांगी है। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के लिए diploma, MPhil, PhD, PG degree मांगी है। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के लिए पीजी डिग्री मांगी गई है और प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव और स्टेट प्रोग्राम मैनेजर के लिए डिप्लोमा, एमफिल, पीएचडी और पीजी डिग्री यहाँ पर मांगी है। स्टेट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के लिए यहाँ पर पीजी डिग्री मांगी है और स्टेट अकाउंट ऑफिसर के लिए CA, MPhil, PhD, PG degree मांगी है और अन्य के लिए पीजी डिग्री मांगी गई है। एज लिमिट इस वैकेंसी में 18 से 50 साल रखी गई है। सैलरी की अगर हम बात करें तो इन सभी पोस्ट के लिए पच्चीस हजार से एक लाख चालीस हजार रुपये सैलरी रखी गई है। Selection process, written exam, certification verification और डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो 17 जनवरी 2022 से इस वैकेंसी की रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और आप इसमें 3 फरवरी 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे आपको Notification link और Apply Link मिल जाएगा, आप वहां से इस वैकेंसी की पूरी जानकारी देख सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, एक बार फिर हम आपको बता दें कि Jharkhand state livelihood promotion society यानी JSLPS ने दो सौ नेवासी project officer, programme manager, project coordinator, chief operating officer, programme executive और अन्य पदों पर भर्ती निकाली है, जिसके रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और आप इसमें 3 फरवरी 2022 तक आवेदन कर सकते हैं।